आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone. So the today's question is arrange the given word in sequence in which they occur in the dictionary. So ये जो फाइव फाइव वर्ड्स दिए गए हैं one two three four five मुझे इन्हें डिक्शनरी के वे में अरेंज करना है जिस तरीके से डिक्शनरी में वर्ड अरेंज होते हैं। सो फ़र्स्ट वर्ड है stage then study start story and staff so A B C D की बात करें सॉरी डिक्शनरी की बात करें तो डिक्शनरी में कैसा है? अरेंज होता है ए बी सी डी मतलब जिस तरीके से सीक्वेंस है उस तरीके से अरेंज किया जाता है, ठीक है? तो सबसे पहले मैं यहाँ पे देखूँगी कि पहला वर्ड क्या है। पहला वर्ड सब में एस है तो ये कॉमन हो जाएगा, ठीक है? अब यहाँ पे मैं सेकंड वर्ड देखूँ तो सेकंड वर्ड में वन में ए आ रहा है थ्री में टी आ रहा है फोर में टी आ रहा है, सब में टी आ रहा है, ठीक है? तो यानी सेकंड वर्ड भी सब में कॉमन हो जाएगा। सो, मुझे थर्ड सेकंड वर्ड भी इग्नोर करना पड़ेगा क्योंकि मैं इन दोनों को देखे यहाँ की पोजीशन नहीं बता पा रही हूँ। फिर जब मैं थर्ड वर्ड में स्विच करूँगी तो मैं देखूँगी कि फ़र्स्ट और थर्ड में ए अपीयर हो रहा है सेकंड में you fourth में ओ और फिफ्थ में भी ए अपीयर हो रहा है। तो फ़र्स्ट थर्ड और फिफ्थ में मुझे अब ये सेलेक्ट करना है कि पहले कौन होगा ठीक है? क्योंकि इन तीनों में ए है। सो, मैंने अगेन यहाँ ए लिख लिया। अब मुझे फ़र्स्ट थर्ड और फिफ्थ में यहाँ पे सेलेक्ट करना है। सो then जी है फ़र्स्ट में और उसके बाद आर है और एफ़ है। तो जी आर और एफ़ में सबसे पहले कौन आता है? सबसे पहले एफ़ आता है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले स्टाफ को डाल दूँगी, ठीक है? इसका मतलब फिफ्थ वाला जो है वो फ़र्स्ट पोजीशन में है। इसका मतलब सी ऑप्शन गलत है, ए बी डी मेरे सामने अब ऑप्शन है। अब सेकंड वर्ड मैं यहाँ पे सर्च करूँ तो मैं वन और थ्री में सर्च करूँगी क्योंकि फिफ्थ तो खत्म हो गया है। सो, मैंने एस टी ए लिख लिया एज इट इज़. उसके बाद मैंने देखा कि यहाँ पे जी है और थर्ड में जो है वो क्या है? यहाँ पे आर है। तो जी और आर में पहले कौन आता है? जी आता है, ठीक है। सो यहाँ पे जी आएगा। इसका मतलब यहाँ पे जी आने से मैं यहाँ पे स्टेज लिख दूँगी। इसका मतलब फिफ्थ के बाद आएगा फ़र्स्ट, ठीक है। ये जानते हुए दो सॉल्व को करते ही मुझे मेरे पास में आंसर डी आ जाएगा, बट मैं इसके बाकी ऑप्शंस भी लिख रही हूँ, ठीक है। स्टेज खत्म हो गया। स्टेज के जस्ट बाद में फिर एक वर्ड में फाइट चल रही थी जो कि बचा कौन सा? आपका थर्ड वर्ड। इसका मतलब यहाँ पे फिर स्टार्ट आएगा। अब मैंने नेक्स्ट वर्ड को देखा टू और फोर में अब फाइट चलेगी, तो यहाँ पे भी एस और टी तो कॉमन ही है। फिर क्या आता है? फिर आता है यू और फोर में आ रहा है ओ, तो यू तो बाद में आता है, फोर पहले, ओ पहले आता है ए बी सी डी में, तो यहाँ पे मैं लिख दूँगी स्टोरी और फिर एक वर्ड बचा स्टडी। तो इसका मतलब यहाँ पे सीक्वेंस क्या बना? Five one three four two, ये यहाँ पे सीक्वेंस बन गया। सो यहाँ पे ऑप्शन डी इज़ करेक्ट.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।